सभी तरह की न्यू लेटेस्ट मुशायरा वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल Aariz Media को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
मैं चार मिसरों से जनाब Yusuf Falahi साहब जो डोंडगांव से तशरीफ़ रखते हैं, मैं उन्हें चार मिसरों से आवाज़ देता हूँ Yusuf Falahi साहब को कि ज़िंदगी तूने किए सुलूक साथ मेरे, ज़िंदगी तूने सुलूक ऐसे किए साथ मेरे, वो तो अच्छा है कि बांधे हुए हाथ मिले। और मुझको सुनिए नज़रअंदाज ना कीजिए साहब, मुझको सुनिए नज़रअंदाज ना कीजिए साहब, मेरे हालात से अच्छे हैं ख्यालात मेरे, मेरे हालात से अच्छे हैं ख्यालात मेरे। जनाब Yusuf Falahi साहब माइक पर।
बहुत शुक्रिया।
जी।
सदर मोहतरम की इजाज़त से मैं खुद एहतिसाबी के ताल्लुक से अपने दो किताब कि वही जज्बा जो था असहाब में वो जान पैदा कर,
वही जज्बा था साहब में वो जान पैदा कर,
वही जज्बा जो था असहाब में वो जान पैदा कर, सलाहुद्दीन अयूबी के जैसी शान पैदा कर। और ये तख्तो ताज भी एक दिन तेरी ठोकर में आएंगे, मगर ये शर्त है पहले वही ईमान पैदा कर।
ओह वाह सर वाह, Yusuf Falahi साहब जिंदाबाद, क्या शेर है यार।
है पहले वही ईमान पैदा कर। बहुत शुक्रिया। और किसी मसलक पे चल, मेरी हर मसलक वाले से गुजारिश है कि किसी मसलक पे चल लेकिन अमल में जान पैदा कर।
अच्छा बिल्कुल बिल्कुल।
किसी मसलक पे चल लेकिन अमल में जान पैदा कर, और ज़माने में अलग अपनी कोई पहचान पैदा कर। किसी मसलक पे चल लेकिन अमल में जान पैदा कर, ज़माने में कोई अपनी अलग पहचान पैदा कर। और तू जिनका, तू जिनका नाम लेवा है कुछ उनसे काम भी कर ले। उमर फारूक जैसा बन अली सी शान पैदा कर।
ओह जिंदाबाद, जोरदार तालियों से इस्तकबाल करें जनाब Yusuf Falahi साहब का।
बहुत शुक्रिया। उमर फारूक जैसा बन अली सी शान पैदा कर। और ये शेर देखे कि सबको हैरा करने वाला मंजर भी हो सकता है, सबको हैरा करने वाला मंजर भी हो सकता है, पोशीदा फूलों में कोई खंजर भी हो सकता है।
हो सकता है,
और नाज न कर, नाज न कर ताकत पर अपनी हाथी है जो तेरे साथ, मेरे साथ अबाबीलों का लश्कर भी हो सकता है, मेरे साथ अबाबीलों का लश्कर भी।
लश्कर हो सकता है, लश्कर भी हो सकता है। वाह बड़ा अच्छा, बड़ा अच्छा पढ़ रहे हैं, वाह Yusuf Falahi, Yusuf Falahi साहब बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं।
बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया सर। और ये देखिए कि कभी बिल्किस बानो पर, कभी कुछ नौजवानों पर, कभी बिल्किस बानो पर, कभी कुछ नौजवानों पर, सितम जारी रहेगा कब तलक मेरे घरानों पर।
वाह।
कभी बिल्किस बानो पर, कभी कुछ नौजवानों पर, सितम जारी रहेगा कब तलक मेरे घरानों पर। और तू अपने जुल्म का आगाज है जालिम जहां लिख दे, तेरा अंजाम लिखा है खुदा ने आसमानों पर।
वाह। आसमानों पर, वाह, बहुत अच्छा, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वाह।
तेरा अंजाम लिखा है खुदा ने आसमानों पर। और न कोई वहमो गुमान दूंगा, न कोई वहमो गुमान दूंगा, सभी को अमनो अमान दूंगा।
वाह। वहमो गुमान।
न कोई वहमो गुमान दूंगा, सभी को अमनो अमान दूंगा। और गिराएंगे वो जहां जहां बम, गिराएंगे वो जहां जहां बम, वहां वहां मैं अजान दूंगा, वहां वहां मैं अजान दूंगा।
अरे वाह। ओ वाह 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 वाह, बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं Yusuf Falahi साहब, वाह वाह वाह। हम तो शायर है, धड़कता हुआ दिल रखते हैं, हमने खंजर नहीं हाथों में कलम रखा है, और हम उसी शहर को गुलजार बना सकते हैं। तुमने जिस शहर के बुनियाद में बम रखा है, तुमने जिस शहर के बुनियाद में बम रखा है। बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं Yusuf Falahi साहब।
बहुत शुक्रिया कि शायरी बहुत हो गई, गज़लें भी बहुत हुई। अब मैं हुकूमत से चंद सवालात करने की जसारत कर रहा हूँ।
जी।
आप लोगों के मतलब के सवालात अगर निकल आए,
जो जो हजरात पीछे है उनसे मुअद्दबाना गुजारिश के सामने आ जाए। करीब आ, करीब आओ तो शायद हमें समझ सको, ये फासले तो गलत फहमियां बढ़ाते हैं। करीब आने से चलता है शख्सियत का पता, ज़मीन से चांद ज़रा सा दिखाई देता है। आप हमें बहुत छोटे नज़र आ रहे हैं, हमारी ख्वाहिश है कि आप बड़े नज़र आए। ज़मीन से चांद ज़रा सा दिखाई देता है। पढ़िए Yusuf Falahi साहब।
मैं चंद सवालात मैंने जमा किए हैं, आपके मतलब के अगर सवालात निकल आए तो दुआओं से नवाजिएगा कि धीरे धीरे छीन रहे हो जनता की आज़ादी क्यों,
जी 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 जी। धीरे धीरे छीन रहे हो जनता की आदि।
धीरे धीरे छीन रहे हो जनता की आज़ादी क्यों, अपने हक की खातिर लड़ने वाला आतंकवादी क्यों।
क्या बात है, बहुत अच्छे,
और कुर्सी की लालच में कब तक जनता से मुंह मोड़ोगे, किस किस को तुम बुलडोजर से बेघर करके छोड़ोगे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कुर्सी की लालच में कब तक जनता से मुंह मोड़ोगे, किस किस को तुम बुलडोजर से बेघर करके छोड़ोगे।
जोरदार।
इस गुलशन को करने बैठे हो जंगल की वादी क्यों, धीरे धीरे छीन रहे हो जनता की आज़ादी क्यों?
वाह।
और क्यों मासूमों की जानों की तुमने कीमत कम कर दी?
आह।
इस भारत की जनता के जहनों में क्यों नफरत भर दी?
ओह, बहुत अच्छी बात, क्या अक्कासी है, बहुत अच्छी अक्कासी कर रहे हैं Yusuf Falahi.
क्यों मासूमों की जानों की तुमने कीमत कम कर दी? इस भारत की जनता के जहनों में क्यों नफरत भर दी? मासूमों को कैद किया दी गुंडों को आज़ादी क्यों? धीरे धीरे छीन रहे हो जनता की आज़ादी क्यों?
आज़ादी क्यों, वाह, बहुत अच्छा।
और ये बंद देखिए कि जीएसटी का कब तक भोली जनता बार उठाएगी?
जीएसटी का कब तक भोली जनता बाहर उठाएँगी?
कब तक और अमीरों की ही दौलत बढ़ती जाएगी? जीएसटी का कब तक भोली जनता बार उठाएगी? कब तक और अमीरों की ही दौलत बढ़ती जाएगी? कर्जा लेकर भाग रहे हैं भारत के अपराधी क्यों?
कर्जा लेकर भाग रहे हैं भारत के क्यों अपराधी?
कर्जा लेकर भाग रहे हैं भारत के अपराधी क्यों? धीरे धीरे छीन रहे हो जनता की आज़ादी क्यों?
वाह, बहुत खूब Yusuf Falahi साहब, बड़ा अच्छा, बड़ा अच्छा बांधे, हकीकत को अच्छा बांधे।
और ये बंद देखिए, अगर हकीकत हो तो दुआओं से नवाजिएगा कि दूसरे पक्षों में रहकर जो अपराधी कहलाते हैं, आपके पक्ष में आते ही क्यों पाप उनके धुल जाते हैं?
जी अताओ। अच्छा, वाह वाह वाह,
दूसरे पक्षों में रहकर जो अपराधी कहलाते हैं, आपके पक्ष में आते ही क्यों पाप उनके धुल जाते हैं? आपकी उजली उजली उनकी मैली मैली खादी क्यों? धीरे धीरे छीन रहे हो जनता की आज़ादी क्यों?
जनता की आज़ादी क्यों, वाह वाह, बिल्कुल बिल्कुल, आता हो आता हो,
और मेरा ये बंद नौजवानों के लिए कि आखिर कब तक दे पाओगे बोलो काम युवाओं को, या बस दर दर फिरने दोगे इन मदमस्त हवाओं को।
वाह।
आखिर कब तक दे पाओगे बोलो काम युवाओं को, या फिर दर दर फिरने दोगे इन मदमस्त हवाओं को। वादा जब बरसात का होगा होगी बूंदा बांदी क्यों? धीरे धीरे छीन रहे हो जनता की आज़ादी क्यों? और ये बंद भी देखिए कि डॉलर से एक दिन जो ऊंचा रुपया उठने वाला था, वापस अपने देश में काला धन जो आने वाला था।
वाह, वाह, बहुत,
अपनों की जागीर थी आखिर गैरों में लुटवा दी क्यों? धीरे धीरे छीन रहे हो जनता की आज़ादी क्यों?
और ये बंद भी देखिए कि कब तक फेंकम फाक करोगे, मन की बात सुनाओगे। पंद्रह लाख का वादा था, बोलो कितने दे पाओगे।
दिल दे पाओगे।
कब तक फेंकम फाक करोगे, मन की बात सुनाओगे। पंद्रह लाख का वादा था, बोलो कितने दे पाओगे। धोखे में आएगी तुम्हारे जनता सीधी साधी क्यों? धीरे धीरे छीन रहे हो जनता की आज़ादी क्यों?
धीरे धीरे।
धीरे धीरे छीन रहे हो जनता की आज़ादी।
बहुत बहुत अच्छा पढ़ रहे थे Yusuf Falahi साहब, बहुत अच्छा, बहुत मुबारकबाद।